अस्सलाम नाज़रीन, आपको दोस्त और होस्ट फिर से एक नए इंटरेस्टिंग व्लॉग के साथ लैपटॉप वाला पे मौजूद है और ये सामने आप हमारे मेन बुलेवर्ड देख सकते हैं और आज संडे का दिन है। अख्तर भाई बड़ी ही इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आए हैं आपके लिए। कंपैरिजन है भाई एट जनरेशन का, प्राइजेस का, डिफरेंट लैपटॉप्स होंगे डिफरेंट मॉडल्स के, अख्तर भाई कंपेयर करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर।
वालेकुम अस्सलाम।
अख्तर भाई कैसे हैं आप?
अल्लाह का शुक्र बेहतरीन।
अख्तर भाई क्या आज ऐसी ऑफर लेके आए हैं, मेरे ख्याल से बड़ी इंटरेस्टिंग वीडियो है आज की।
सही है। आज की हैशटैग अंदर की बात खोलेंगे आज।
अंदर की बात, हैशटैग अंदर की बात। सही।
ठीक है।
हम्म।
तो ये बड़े दुकानदार कहते हैं सेल लग गई, ये लग गया, एट जनरेशन इतने में, सेवन जनरेशन इतने में, मतलब जनरेशन का रेट लगा रहे होते हैं।
ठीक है। हम्म
जनरेशन एक वाहिद चीज़ नहीं है जो मैटर करती है प्राइसिंग में। मतलब मैं आज मैंने ये एट जनरेशन के ही सारे मॉडल्स टेबल पे लगा के रखे हुए हैं, सारे के सारे एट जनरेशन है, सबका रेट आठ दो सौ छप्पन के साथ ही कोट करूँगा।
हम्म
लेकिन अगर आप देखें तो इन सब की प्राइसेस डिफरेंट है, मॉडल टू मॉडल वेरी करता है।
ठीक है। हम्म
तो हम इन सब मतलब प्राइसेस का कंपैरिजन करने जा रहे हैं। सिर्फ और सिर्फ ये एट जनरेशन है, आप खुद ही देखेंगे एट जनरेशन।
ठीक है।
अभी इसमें मैंने नम पैड वाला नहीं रखा, उनके तो प्राइसेस की गेम ही अलग है।
सही है।
हम इसमें बारह इंच और तेरह इंच के स्क्रीन साइज़ को कंपैरिजन करने जा रहे हैं आपस में कि मतलब क्या रेट का फ़र्क आता है इन सारे मॉडल्स में। ठीक है, तो सबसे पहले तो मैं आपको जो सबसे सस्ता वाला मॉडल है इसमें
सही है। हम्म
एक्स टू एटी मेरे पास अवेलेबल है क्वान्टिटी में।
और ये पूछने की बात नहीं है, आपको पहले ही पता लग गया आगे एट जनरेशन है ये।
जी आई फाइव की एट है, आठ दो सौ छप्पन के साथ ही सारे प्राइसेस मतलब मॉडल्स की रेट मैं कोट करूँगा। और मेरे पास डिफरेंट डिफरेंट स्पेक्स में है, लेकिन आठ जी बी रैम दो सौ छप्पन G B S S D के साथ एट जनरेशन ये वाला मॉडल साठ हज़ार में मिलता है। अब साठ हज़ार से ये वाला मॉडल स्टार्ट हो जाता है एट जनरेशन प्रोसेसर के साथ, बैकलाइट कीबोर्ड भी है, टेन एटी पी और नॉन टेन एटी पी दोनों वाले वेरिएंट आते हैं। चलो वो तो एक बिल्कुल बेसिक सा चीज़ है जो बहुत ही कम फ़र्क डालती है किसी भी लैपटॉप की प्राइस में, टेन एटी पी और नॉन टेन एटी पी। लेकिन अभी ये देखें कि ये सबसे सस्ता मॉडल है। सस्ते होने का रीज़न स्क्रीन साइज़ साढ़े बारह इंच का आता है। सेकंड सस्ते होने का रीज़न इसका ये है कि इसके अंदर जो सा रैम है वो ऑन बोर्ड है, रैम आप बढ़ा नहीं सकते, सिर्फ आठ जी बी रैम के साथ है ये। तो आठ जी बी रैम है तो आठ जी बी रैम ता है आता है, इससे ज़्यादा इसकी रैम इसकी बढ़ती नहीं है। ठीक है, तो यही मॉडल है, इसकी वजह से इसका रेट जो है वो सबसे कम होता है। ठीक है, अब आप कहेंगे मैं अगला ऑप्शन दिखाऊं तो फिर ये देखें कि बासठ हज़ार की रेंज में ये भी एट जनरेशन आठ दो सौ छप्पन के साथ है, इस, इसका भी साढ़े बारह इंच है।
ठीक है।
अब इसमें क्या है कि इसमें रैम बढ़ जाती है, रैम होगी है अब अपग्रेडेबल। Lenovo के इस मॉडल में अपग्रेडेबल नहीं थी, इस वाले में अपग्रेडेबल है।
ठीक है।
इसका रेट दो हज़ार ऊपर है। ठीक है, HP का वैसे Lenovo का ये मॉडल और भी सस्ता होता अगर इसमें टाइप सी चार्जर ना होता। इसके अंदर टाइप सी चार्जर आता है जो कि सिर्फ चार्जर चार्जर की कॉस्ट कह रहे हैं तो वो पैंतालीस सौ का चार्जर है टाइप सी।
ठीक है।
तो पैंतालीस सौ का टाइप सी ओरिजिनल चार्जर की कॉस्ट है, तो इस वजह से इसका रेट अप है, वरना ये ऑनबोर्ड रैम में साढ़े बारह इंच का स्क्रीन साइज़ और भी ज़्यादा सस्ता होता है। मतलब शायद ये आपको जो है पचपन और चौवन हज़ार तक नज़र आ जाता अगर इसके अंदर सिर्फ टाइप सी चार्जर ना होता। तो ये इसकी वैल्यू की होल्ड है, मतलब इस मॉडल की ये वैल्यू है। फिर अगले मॉडल की तरफ जो सा मैंने डेल वाला बताया, ये बासठ हज़ार में अपग्रेडेबल रैम के साथ है, स्टैंडर्ड डेल का गोल्ड पिन चार्जर लगता है, साढ़े बारह इंच का स्क्रीन साइज़ है, ये भी बैकलाइट कीबोर्ड में अवेलेबल है। ये बासठ हज़ार में है, ये भी क्वांटिटी में मेरे पास अवेलेबल है।
ये आई फाइव
आई फाइव की एट जनरेशन आठ दो सौ छप्पन सारे मॉडल सेम कंपैरिजन कर रहा हूँ। अब देखिए मैंने साठ से शुरू किया है, हम आगे हैं बासठ पे,
उसके भी आठ दो सौ छप्पन था। बासठ पे गाइस ये डेल का लैपटॉप था, मॉडल इसका था डेल बहत्तर नब्बे।
ठीक है। अब ठीक है, अब बासठ से हम आगे चलते हैं तो हम चलते हैं चौंसठ हज़ार पे।
ठीक
सिक्सटी फोर थाउजेंड में डेल का तिहत्तर नब्बे मिल जाता है, आठ जी बी रैम दो सौ छप्पन G B S S D के साथ।
ठीक है जी,
अब वो वाला मॉडल साढ़े बारह इंच के स्क्रीन साइज़ में था जो पहले वाला है।
ठीक है,
अगर आप दोनों के स्क्रीन साइज़ को देखें तो लैपटॉप देखने में एक ही साइज़ नज़र आ रहा है, लेकिन इसके बेजल चेक करें, थिक बेजल के साथ है, ये वाला स्लिम बेजल के साथ है। तो ये 13.3 इंच के स्क्रीन साइज़ के साथ है। अब स्क्रीन साइज़ बढ़ा है, दो हज़ार रुपये बढ़ गया है। और ये वाला जो सा है ये आपको चौंसठ हज़ार में आठ दो सौ छप्पन मॉडल प्रोवाइड करता है। वही बाकी सेम डेल की स्पेक्स, रैम अपग्रेडेबल है और नॉर्मल स्टैंडर्ड चार्जर के साथ आता है। अब ये वाला मॉडल भी एक अच्छी वैल्यू फॉर मनी है, मतलब तेरह इंच का वो स्क्रीन साइज़ है जिसको हम कहते हैं स्टैंडर्ड स्क्रीन साइज़। इससे पहले जो से दो स्क्रीन साइज़ मैंने दिखाया उसको कहते हैं स्मॉल साइज़। तेरह इंच और चौदह इंच स्टैंडर्ड में आता है। अब तेरह इंच में मेरे पास एक मॉडल ये रहा, अब वो गौर से चेक करना कि तेरह इंच में डेल का जो सा मॉडल है वो चौंसठ हज़ार का ये वाला है, और डेल का ही एक और मॉडल है, ये तिहत्तर नब्बे था, ये तिरपन सौ है। ये 2020 और 19 के एंड में आने वाला लैपटॉप है। उन्नीस के एंड के कुछ मॉडल्स निकलते हैं, ज़्यादातर 2020 का वाला ये मॉडल निकलता है।
ठीक है,
ये 2018 का मॉडल था। इसमें बैटरी बैकअप ज़्यादा अच्छा है एज़ कंपेयर टू this तिहत्तर नब्बे डिवाइस। ये वाला आपको पैंसठ हज़ार में मिलेगा, स्क्रीन साइज सेम है, बाकी सेम फीचर पैक करता है ये भी मॉडल। और ये भी बड़े स्लिम बेजल के साथ है। इसका कलर डिफरेंट हो जाता है डेल का, आप देख सकते हैं कि अब डेल का ब्लैक कलर से ये कुछ ब्राउन और कॉपर टाइप का कलर आ गया। तो ये आपको पैंसठ हज़ार में मिल जाता है, तेरह इंच या तीन इंच के स्क्रीन साइज में आठ दो सौ छप्पन। अभी सिर्फ हम डेल का ही कंपैरिजन कर रहे थे। अब इसी में मैं अगर चले जाऊँ HP ब्रांड की तरफ, तो HP में भी थर्टीन पॉइंट थ्री इंच का स्क्रीन साइज़ आता है। HP का सिल्वर बॉडी लैपटॉप आ जाता है। ये आई फाइव की एट जनरेशन है, आठ जी बी रैम है, दो सौ छप्पन जी बी एस एस डी है। अब गौर से चेक करें कि सेम वही चीज़, ये चौंसठ हज़ार वाला लैपटॉप, सेम वही चीज़ ये पैंसठ हज़ार वाला लैपटॉप HP सत्तर हज़ार में प्रोवाइड कर रहा है।
ठीक है।
इसमें प्रीमियमनेस के पैसे, मतलब ये लुक्स के और अच्छी क्वालिटी के, मतलब ये प्रीमियमनेस के पैसे आप इसमें पे करेंगे।
लुक के भी
ये मेटल बिल्ड में आता है, ये दोनों के दोनों प्लास्टिक बिल्ड में है। अब जहाँ मेटल का एडवांटेज है कि खूबसूरत लुक बन जाती है इसमें ईजिली, वहाँ डिसएडवांटेज ये है कि ये डेल और hp से ज़्यादा, मतलब डेल के इन दोनों मॉडल से ज़्यादा हीट होता है।
अच्छा।
हाँ, मतलब मेटल अच्छा कंडक्टर है ना हीट का, अगर आपने फिजिक्स पढ़ी है तो।
हम्म। जी जी, पढ़ी है मैंने, फिजिक्स में अच्छा नहीं था मैं इतना।
सही है, चलें हमारे व्यूअर्स ने पढ़ी है तो मतलब अच्छा मेटल का कंडक्टर होता है, तो ये जितनी हीट बाहर फेंकता है उतनी इसकी भी अपनी बॉडी में भी ऑब्जर्व हो जाती है।
आपके जितने
बॉडी इसकी थोड़ी सी थोड़ी देर बाद हीट होना शुरू हो जाती है। एट the end ये पूरा लैपटॉप हीट अप हो चुका होता है। एक वक्त आता है कि इसके हीट बाहर फेंकने की कैपेसिटी, मतलब हीट खुद ज़्यादा ऑब्जर्व करता है।
ठीक है।
अब ये और महंगा भी है, इसमें सिर्फ आप खूबसूरती की वजह से ज़्यादा पे कर रहे हैं, वरना hp की परफॉर्मेंस इन दोनों से नीचे ही है as compare to performance wise.
सही है।
लेकिन hp बड़े अच्छे मतलब खूबसूरत लुक देता है, अट्रैक्टिव है, स्टूडेंट लाइफ के लिए बड़ा खूबसूरत होता है। बैटरी बैकअप भी इसमें अच्छा होता है और स्क्रीन की क्वालिटी भी इसमें ज़्यादा अच्छी है hp के इस मॉडल में एज़ कम्पेयर टू इन दोनों मशीन स्क्रीन की क्वालिटी ज़्यादा अच्छी लगी होती है। तो ये hp का है eight four eight thirty G five, thirteen point three inch के स्क्रीन साइज में सेवेंटी थाउजेंड की ये मशीन है, ठीक है। तो ये वाली मशीन भी हमने कवर कर ली। अब देखें, अब हम आ जाते हैं चौदह इंच के स्क्रीन साइज़ की तरफ।
ठीक है।
हमने बारह इंच देख लिया, तेरह इंच देख लिया, तेरह, अब हम चौदह इंच वाले लैपटॉप की तरफ चलते हैं। तो हमारे पास डेल का आ जाता है चौवन नब्बे। ये आई फाइव की एट जनरेशन है, आठ जी बी रैम है और दो सौ छप्पन G B S S D के साथ ये भी मिल जाता है आपको। और ये सिक्सटी एट थाउजेंड में आता है। अब ये चौदह इंच में सिक्सटी एट थाउजेंड से ये वाला मॉडल शुरू हो रहा है जो अवेलेबल है।
ठीक हो गया।
ये भी खूबसूरत मशीन है और इसमें भी मेरे पास पीस पड़े हुए हैं क्वांटिटी में।
हम्म।
मेरे पास एक पीस नहीं है, मेरे पास इसमें छः सात पीस पड़े हैं। अब सिक्सटी एट थाउजेंड में आपको ये वाला मॉडल तो मिल जाता है आठ जी बी रैम दो सौ छप्पन G B S S D के साथ। अब अक्सर कस्टमर की नीड क्या होती है, यार मुझे चौदह इंच या तेरह इंच साइज़ चाहिए जो कि दो स्टैंडर्ड साइज़ है, ठीक है। अब स्क्रीन साइज़ का उन्हें आइडिया नहीं है तो यार बड़ा इजीली पता लग जाता है, मॉडल की सीरीज़ बता देती हैं। जैसे कि देखो चौवन है, फाइव के बाद फोर है। डेल में जो सा इनका सेकंड डिजिट है ना वो बताता है कि कितने इंच का स्क्रीन साइज़ है। चार है तो चौदह इंच, तीन है तो तेरह इंच। जैसे कि ये तिहत्तर है, तिहत्तर नब्बे दिखाया तो इसमें तेरह इंच का स्क्रीन साइज़ आ गया। ये तिरपन है, इसमें सेकंड डिजिट तीन है, इसका मतलब ये भी तेरह इंच का स्क्रीन साइज़ आ गया। ठीक हो गया।
ठीक है।
मतलब स्क्रीन साइज़ मैटर करता है प्राइसिंग में बड़ा अच्छा खासा।
ऑब्वियसली।
सिक्सटी एट थाउजेंड में आपको ये और सिक्सटी टू थाउजेंड में ये बहत्तर नब्बे आ गया, चौवन नब्बे आ गया। तो मतलब वो दो वाली सीरीज़ और ये चार वाली सीरीज़ और प्राइस टैग का डिफरेंस देखें, छः हज़ार रुपये का फ़र्क है इनकी प्राइसिंग में।
हाँ वो ये फोर्टीन इंच में है।
और कस्टमर को क्या कहता है कि यार एट जनरेशन है, ज़्यादा है, ये वाला सही है मेरे काम के लिए। बाद में जाके कस्टमर को दिक्कत आती है, किसी को छोटा चाहिए होता है, कोई कहता है यार मुझे बुक साइज़ का ही चाहिए, मुझे चाहिए छोटा, उनके लिए तो बेस्ट है।
हम्म हम्म।
तो ये अब चौवन नब्बे हो गया।
ठीक हो गया।
इसी में मेरे पास एक इस, इससे अगला मॉडल है चौवन सौ। ये आई फाइव की एट जनरेशन है, ये नए डिज़ाइन में आता है।
चौवन सौ।
चौवन सौ न्यू डिज़ाइन में आता है। ये भी 2019 के एंड और 20 का मॉडल है, जैसे मैंने आपको तिरपन सौ दिखाया वैसे ही चौवन सौ है। ये आपको सत्तर हज़ार में मिल जाता है आई फाइव की एट जनरेशन, चौदह इंच के स्क्रीन साइज़ में। वहीं hp का सत्तर हज़ार में मैंने आपको कौन सा दिखाया था,
ठीक है।
थर्टीन पॉइंट थ्री इंच वाला।
थर्टीन बाई थ्री इंच वाला।
तो चौदह इंच वाला लैपटॉप इतने का आ जाता है। hp का वैसे चौदह इंच वाला जो सा मॉडल है वो सेवेंटी फाइव थाउजेंड में आजकल चल रहा है, मतलब सेवेंटी फोर सेवेंटी फाइव में चल रहा है।
ठीक हो गया।
जिसमें मेरे पास ये पीस पड़ा, बल्कि मैं एक दिखा भी दूँ, एक ही पीस अवेलेबल है। तो hp का जो सा चौदह इंच है ना लैपटॉप, ये फोर्टीन इंच का स्क्रीन साइज़ है। ये वाला पीस आपको सेवेंटी फोर थाउजेंड में नज़र आ जाता है, आठ दो सौ छप्पन के साथ। hp ही चौदह इंच है, सत्तर हज़ार में तेरह इंच है। वहाँ डेल इतनी प्राइस टैग में चौदह इंच का लैपटॉप प्रोवाइड करता है। अब डेल सबसे सस्ता ब्रांड पड़ रहा है, कहने को कहते हैं कि यार थिंकपैड सबसे सस्ता है, लेकिन थिंकपैड सबसे सस्ता मॉडल नहीं है। थिंकपैड की एक्स सीरीज इस वजह से सस्ती थी कि इसकी रैम ऑन बोर्ड थी, लेकिन थिंकपैड की जो सी टी का एस वेरिएंट है वो सस्ता नहीं है, ये hp से महंगा पड़ता है ऑलवेज।
ठीक है।
ये T480s है, आई फाइव की एट जनरेशन है और ये बारह जी बी रैम है, दो सौ छप्पन जी बी के साथ है, सेवेंटी फाइव थाउजेंड में। चलो मैं रैम को अगर कम कर दूँ, कैलकुलेशन ईजी कर दूँ, तो ये वाला जो सा है आपको तिहत्तर हज़ार में पड़ता है। तो तिहत्तर हज़ार में आठ जी बी रैम, दो सौ छप्पन G B S S D के साथ ये वाला मॉडल है, टी फोर एटी का एस वेरिएंट है। ये भी मेरे पास क्वांटिटी में अवेलेबल है। अब ये टाइप सी चार्जर के साथ है।
और ये भी
अब एक्स टू एटी सिर्फ इस वजह से सस्ता था कि इसकी रैम कम्प्लीटली ऑन बोर्ड है, जबकि T480s में इसकी एक रैम ऑन बोर्ड है, एक अपग्रेडेबल है, जिसकी वजह से ये अभी भी पॉपुलर मॉडल है।
ठीक है।
तो T480s भी एक बड़ा अच्छा और डिसेंट मॉडल बन जाता है। अब मैंने आपको कंपैरिजन दिखाया था, हमने स्टार्टअप कहाँ से किया था, सिक्सटी थाउजेंड में आठ दो सौ छप्पन। एंडिंग कहाँ पे गए हैं हमने, सेवेंटी फोर मैक्सिमम दिखाया आपको आठ दो सौ छप्पन। और ये सिर्फ साढ़े बारह, तेरह इंच और चौदह इंच के लैपटॉप मैंने आपको दिखाए हैं, मतलब हम इस साइज़ में रहे हैं। अगर ये मैं पंद्रह इंच में चला जाता तो पैंसठ हज़ार तक की रेंज में hp का जो सा मॉडल आता है, सिक्स जनरेशन आता है।
प्राइजेस का हम्म हम्म, सही।
वहाँ साढ़े बारह इंच में, मतलब पैंसठ हज़ार में तो ये वाला मॉडल भी आ गया ना, तिरपन सौ, जो इतना अच्छा मॉडल है आठ दो सौ छप्पन के साथ, तेरह इंच का स्क्रीन साइज़, इतने में सिक्स जनरेशन आता है hp ब्रांड में, जो सा hp के एलीट बुक है। तो मतलब मैं ये प्राइसेस का डिफरेंस बता रहा हूँ। और बड़े दुकानदार ना सेल लगा लेते हैं यार, इतनी जनरेशन इतने पैसों में, इतनी जनरेशन इतने पैसों में, तो आप खुद ही देख लें कि जनरेशन हर प्राइस टैग में मिलती है, आपको सीरीज़ का आइडिया होना चाहिए। और ये मैंने जितनी भी सीरीज़ की बात की है ना, ये सारी की सारी हैं professional series. Professional in the sense ये है कि यार मार्केट की मशीनें अच्छी सीरीज़ के मॉडल है। Lenovo के थिंकपैड सारी की सारी सीरीज़ अच्छी हैं, डिसेंट और अच्छी परफॉर्मेंस प्रोवाइड करती हैं। चाहे आप ये साठ हज़ार वाला लैपटॉप ही क्यों ना ले लें, बेस्ट क्वालिटी ग्रेड का आपको कीबोर्ड मिलता है इसमें, बेस्ट बिल्ड क्वालिटी मिलती है, बहुत ही ज़्यादा कम हीट होता है, latest type C charger, IPS panel सब कुछ मिलता है इसमें। तो ये Lenovo का X280 है। और इस सीरीज़ के अलावा अगर हम डेल में चले तो डेल की लैटिट्यूड बिजनेस क्लास सीरीज़ है। मैंने सारे मॉडल्स लैटिट्यूड के ही सिर्फ कवर किए हैं। अब ये प्राइसिंग का डिफरेंस था सिर्फ और सिर्फ प्रोफेशनल सीरीज़। HP की EliteBook को कंपेयर किया मैंने, डेल के लैटिट्यूड को कंपेयर किया मैंने, और Lenovo के थिंकपैड को कंपेयर किया है इस वीडियो में मैंने। और सारे एट जनरेशन है, साठ हज़ार से चौहत्तर हज़ार तक। लेकिन अभी मैंने इसमें वो सीरीज़ ऐड नहीं की, डेल का इंस्पायरॉन, डेल का वोस्ट्रो, जो कि उनकी घटिया तरीन सीरीज़ है, मतलब मैं स्ट्रेट फॉरवर्ड घटिया लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ, सच में है।
जी जी हम्म
इनकी लोवेस्ट बिल्ड क्वालिटी वाले मॉडल्स होते हैं, बहुत ही हल्की बिल्ड क्वालिटी होती है। और उसके HP में जो है इनका fourteen fifteen S notebook series जिसे कहते हैं HP के, सबसे घटिया तरीन लैपटॉप है। अगर ये ये छठी जनरेशन का लैपटॉप जो सा मेरे, छठी नहीं बल्कि आठवीं सारे पड़े हैं अभी तो, लेकिन अगर मैं छठी जनरेशन के लैटिट्यूड की बिल्ड क्वालिटी को कंपेयर करूँ डेल के eleven generation box pack Inspiron के साथ, तो इंस्पायरॉन उसके आगे बड़ी जल्दी टूट जाएगा, इतनी कम बिल्ड क्वालिटी में होता है।
सही।
HP की नोटबुक सीरीज़ भी ऐसे ही है। Lenovo का आइडिया पैड, आइडिया पैड बहुत खूबसूरत दिखता है वैसे, लेकिन फिर भी आइडिया पैड वो मॉडल है जिसका हिंज सबसे पहले ख़राब होना है।
हम्म
HP की नोटबुक का भी यही सीन सिनेरियो और डेल के इंस्पायरॉन का भी यही सीन सिनेरियो है। इनमें बार बार आप बॉडी के पार्ट्स वगैरह बदलवाते रह जाते हैं, ज़िंदगी उसी में कट जाती है। और ये मॉडल इस बिज़नेस क्लास सीरीज़ से सस्ते हैं।
हम्म
मतलब अगर मेरे पास आइडिया पैड पड़ा हो एट जनरेशन, पचास में भी मेरे से ले जाएगा, मैं खुशियाँ मनाऊंगा, आइडिया पैड बिक गया मेरा, ठीक है।
हम्म चलें,
लेकिन दुकानदार क्या करते हैं कि एट जनरेशन है, उसको भी एट जनरेशन खूबसूरत दिखता है ना आइडिया पैड, उसको उसी रेट पे सेल करते हैं। ये कस्टमर का लॉज है, कस्टमर को सीरीज़ का आइडिया होना चाहिए। ऑलवेज जब भी लैपटॉप परचेज करना है, आपने कोशिश करनी है बिजनेस क्लास सीरीज़ में परचेज करना है, और आपको अपने स्क्रीन साइज़ के हिसाब से पता होना चाहिए कि मैं किस स्क्रीन साइज़ के पैसे पे कर रहा हूँ।
ठीक होगा। गाइस आज की वीडियो बनाने का मकसद ही ये था कि आपको आइडिया हो सके। बेसिकली एट जनरेशन सिर्फ एट जनरेशन ही नहीं होती, उसके अंदर मैटर करता है कि मॉडल नंबर कौन सा है, स्क्रीन का साइज़ कितना है, और वो HP का है, डेल का है, Lenovo का है, तमाम चीज़ें अफेक्ट करती हैं प्राइजेस को। स्क्रीन साइज़ भी एक बड़ा अहम रोल प्ले करता है। Thank you so much sir Akhtar भाई, आपने ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाई और लोगों को इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की। इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में आपसे मुलाकात होती है और आप एड्रेस बताएंगे और फिर अपना नंबर बताएंगे सर।
तो हमारी shop Hafeez centre gate number one के साथ वाले प्लाजे में है। Shop number one first floor laptop वाला के नाम से हम कारोबार कर रहे हैं। तो हमारी शॉप से मेन बुलेवार्ड बहुत ईजिली नज़र आती है, मतलब आप गुजरते वक्त हेलो हाय कर सकते हैं डेली बेसिस पे।
ठीक है, और हाँ अभी तो अंधेरा हो गया, अंधेर।
अगर किसी का रेगुलर गुजर रहा है तो नीचे से कॉल करके हेलो हाय पूछ ले, हम नीचे से बोतल पिलवा देंगे और बोले।
हाँ चले, thank you so much Akhtar भाई।
और इसके अलावा जो मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है वो zero three zero eight zero double one four six zero one है।
कॉन्टैक्ट नंबर।
ये मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है। कोशिश करनी है कि आपने कॉल प्रेफर करनी है, मैसेजेस बहुत ज़्यादा पेंडिंग रह जाते हैं।
चलें, thank you so much.
Okay sir.
इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में होती है मुलाकात दोबारा। इस वक्त आपका दोस्त आपका RJ A500 Akhtar भाई के साथ लैपटॉप वाला से इजाज़त चाहता है। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।